अगर आप वेजिटेरियन हैं और वेज मोमो खाने की सोच रहे हैं तो अब बाज़ार जाने की ज़रूरत नहीं है, क्यों ना इसे घर पर ही बना लिया जाए झटपट फटाफट। ये काफ़ी जल्दी से बन जाती है और बनाना भी काफ़ी आसान है। स्टीम करके बनती है तो ऑयल का भी यूज़ कम होता है, तो ये काफ़ी हेल्दी भी है। तो आप इसे घर पर बनाएं, गेस्ट भी आएँ उन्हें भी दें तो आपकी काफ़ी तारीफ़ होगी। मैंने चटनी की रेसिपी भी शेयर की है, तो हम चटनी और मोमोज़ घर पर ही बनाएंगे और सर्व करेंगे बच्चों के लिए या बड़ों के लिए। ये काफ़ी हेल्दी है और अच्छी भी है। गर्मी की छुट्टियां चल रही हैं, बच्चे तरह तरह के खाने की डिमांड करते हैं, तो आप इन्हें बना कर दें तो बच्चे भी आपके काफ़ी खुश होंगे। इसके लिए आप चैनल पे ज़रूर बने रहें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है मैंने वीडियो अच्छी बनाई। और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि जब भी मैं ऐसी वीडियो लाऊं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। इसलिए अपना सपोर्ट बनाए रखिए। अब हम आगे बढ़ेंगे और रेसिपी की प्रिपरेशन करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम फिलिंग्स की तैयारी करते हैं। इसके लिए एक बर्तन में मैंने कद्दूकस किया हुआ गाजर, कटे हुए प्याज और बांधा गोभी जिसे हम कैबेज कहते हैं उसे भी कद्दूकस कर लेंगे। उसमें स्वादानुसार नमक डालकर ढककर आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होता है ना, सब्जियों से पानी अलग हो जाता है, जिससे हमारा फीलिंग्स अच्छा बनता है। तो पानी अलग हो जाने के बाद आगे हम उसकी तैयारी करेंगे। तब तक मैंने क्या किया है, सोयाबीन को अच्छे से बॉईल करके नमक डालकर उसका पानी अलग कर लिया है। नमक डालकर बॉईल करने से सोयाबीन के अंदर नमक चला जाता है तो अच्छा लगता है। उसके बाद इस तरह से पतली पतली कटिंग कर लेनी है, क्योंकि ये बॉयल हो चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं, आराम से कट जाते हैं। तो आप इस तरह से कटिंग कर लें उस तरह से। उसके बाद हम क्या करेंगे, आधे घंटे जब हो जाएंगे ना, तो जो कोई भी एक घर में साफ कपड़ा हो उसके ऊपर हमने सब्जियों को रख देना है और प्रेस करके सारा पानी को अलग कर देना है। पानी फेंकना नहीं है, बल्कि उसका हम सूप वगैरह बना सकते हैं। तो अगर आप सूप खाना पसंद करते हैं मोमोज के साथ तो सूप भी बना लें उस पानी का यूज़ करके। उसके बाद सब्जियों के साथ हम सोयाबीन जो हमने कट करके रखी उसे भी डाल देंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे स्वाद के लिए एक बड़ा चम्मच आपको डाल देना है मोमोज चटनी, जो मैंने बनाकर पहले से रेसिपी रखी है, जो मैंने आपको पहले से वीडियो डाल दी है। तो मैंने रेसिपी की लिंक मैं आपको दे दूंगी, आप वहां जाकर देख लें। मोमो चटनी डालने से काफ़ी टेस्ट अच्छा लगता है। अगर आप मोमोज चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप यहाँ पे शेजवान चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तब आपको क्या करना होगा, इसमें कट करके अदरक और लहसुन भी थोड़ा ऐड कर देना होगा। पर मैंने यहाँ मोमो चटनी यूज़ किया है तो मैं अदरक लहसुन कट करके इसमें नहीं डालूंगी, चटनी से काम चल जाएगा। उसके बाद एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे सोया सॉस, एक छोटा चम्मच से भी कम काली मिर्च का पाउडर, धनिया के पत्ते डालकर अच्छे से मिलाकर एक मिक्सचर तैयार कर लिया। नमक डालने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, पर आपको लगे कि नमक कम है तो आप थोड़ा सा नमक ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और मोमोज़ के लिए डो तैयार कर लेंगे। डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ यूज़ किया है मैदा। मैदा यहाँ पे मैंने एक बड़ी कटोरी मैदा ले लिया है और उसमें थोड़ा सा तेल और नमक डालकर पानी से गूंथकर अच्छा सा एक डो तैयार कर लिया है। डो को भी हम 10 से 15 मिनट तक रेस्ट करने देंगे, जिससे अच्छे से सेट हो जाती है तो हमारा मोमोज अच्छा बनता है। 10 से 15 मिनट जब हो जाएंगे, गीले कपड़े से ढककर छोड़ देंगे और 10 से 15 मिनट जब हो जाए तो हम क्या करेंगे, इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। लोइयाँ छोटी छोटी इसलिए बनानी है क्योंकि हमें मोमोज़ के जो पूड़ियाँ हैं उसे बहुत पतली बेलनी है। इतनी पतली कि जब अपने हाथ रखें या फिर जहाँ बेल रहे हैं जिस चीज़ पे वो एकदम ट्रांसपेरेंट दिखे तो मोमोज़ काफ़ी अच्छा लगता है। इतनी भी पतली नहीं भरना है कि हम जब फीलिंग्स भरे तो फट जाए। तो आप अपने हिसाब से पतली मोटी रख लें, पर पतली बनाने से अच्छी लगती है। तो जब हमारी पूड़ियाँ बनकर तैयार हो जाएंगी ना, तो हम उसमें फीलिंग्स भर देंगे। तो मैंने यहाँ पे फीलिंग्स डाल दिया है और उसको इस तरह से कुछ प्लेट्स बनानी है। जैसे हम लोग साड़ी वगैरह पहनते हैं तो प्लेट्स बनाते हैं, उस तरह से एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए प्लेट्स बना लेंगे और हमारा मोमोज बंद हो जाएगा, मतलब उसका मुंह बंद हो जाएगा और अच्छा लगेगा। मोमोज बनाने के बहुत तरीके हैं, आपको जो भी पसंद हो, गोल लंबे आप बना लें। उसके बाद क्या करना है, एक बड़ा बर्तन में एक बड़ा ग्लास पानी लेकर उस पर इस तरह के हमारे पास जो जाली वाली थाली होती है उसको ग्रीस कर लेना है, मतलब चिकना कर लेना है, जिससे मोमोज चिपके नहीं, और गर्म करने के लिए रख देना है। जब गर्म हो जाएगी, स्टीम निकलने लगेगा तो फ्लेम को मीडियम करके हम सारे मोमोज को रख देंगे और ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब 10 मिनट हो जाएगा तो हमारी मोमोज देखिए कुछ इस तरह से ट्रांसपेरेंट लगने लगेगी और तलवे को भी छोड़ने लगी है, मतलब चिपकी नहीं है, मतलब हमारा मोमोज बनकर एकदम तैयार है। फ्लेम को ऑफ करके मोमोज को बाहर निकाल देंगे और चटनी के साथ सर्व कर देंगे। यकीन मानिए काफ़ी अच्छी लगती है। अगर आप मैदे का यूज़ ना करना चाहें तो आप आटे से भी बना सकते हैं, पर मैदे से ये काफ़ी अच्छी लगती है। चटनी की रेसिपी मैंने अपनी वीडियो शेयर की है, तो आप वहां जाकर देखें, लिंक मैं दे दूंगी। इसमें सोया सॉस और सिरका का यूज़ ज़रूर करें। अगर सिरका ना हो तो आप थोड़ा नींबू का रस ज़रूर डालें चटनी में। जो मैं सिरका डालना मैं चटनी में भूल गई थी, इसलिए मैं इस वीडियो में बता रही हूँ। सिरका डालने से चटनी का स्वाद जो काफ़ी बढ़ जाता है। सिरका ना हो तो आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह हमारी मोमो चटनी और मोमोज बनकर तैयार हो जाएगी, जो खाने में काफ़ी अच्छी लगती है। दोनों रेसिपी को आप ज़रूर देखें और ज़रूर बनाएं। अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। आशा करती हूँ रेसिपी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक भी बिल्कुल ना भूलें, जैसे मैंने पहले ही बताया है, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है, मैंने वीडियो अच्छी बनाई। इसी तरह अपना सपोर्ट बनाए रखिए। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर अच्छी नहीं लगती है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, जिससे मैं आगे की वीडियो में अपनी रेसिपी में सुधार ला सकूं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय भारत, जय हिंद, thank you.